बाइए और बेनों जो आज यहां ठंड में सर्दी में सत्यागरा के लिए आए आप सबका मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ और सिर्फ मैं नहीं देश आपको धन्यवाद करता है जो लोग आज इस सत्यागरा को टेलिविजन पे देख रहे हैं उनका मैं भी यहां स्वागत करता हूँ देश एक आवाज होती है और आज जो हमने प्रियंबल पढ़ा सम्विधान पढ़ा वो हिंदुस्तान की जन्ता की आवाज थी उस आवाज ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और उस आवाज ने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाया प्यार से शांती से मगर बिना पीछे हटे उसी आवाज ने हिंदुस्तान के अर्द्विवस्ता को खड़ा किया कुरोनों युवाओं को रोजगार दिया भाकरन अंगल बनाया रेलवे लाईने लगाई एरपॉर्ट बनाए उस आवाज के बिना हिंदुस्तान नहीं रहेगा हमारे दुश्मनों ने पूरी कोशिश की नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस आवाज को दबाया जाए देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस देश की उन्नती को नश्ट किया जाए तोड़ा जाए देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस देश की शक्ती हमारी अर्ध व्यवस्ता को नश्ट किया जाए और हिंदुस्तान की आवाज ने लड़ाई लड़ी और दुश्मनों को रोका अजीब सा दिन है जो काम देश के दुश्मन नहीं कर पाए वो काम आज नरेंद्र मोधी पूरे दम लगा के कोशिश करने की पूरे दम लगा कर कोशिश कर रहे है कि हमारी उन्नती नश्ठ हो जाए हमारी उन्नती नश्ठ हो जाए और देश की आवाज शान्त हो जाए चुप हो जाए नरेंद्र मोदी जी जब आप जुडिसिरी पर जवाव डालते हैं तो आप देश की आवाज को चोट पहचाते हैं जब आप स्ट्यूडन्स पर लाठी चलवाते हैं गोली चलवाते हैं तो आप देश की आवाज को शांत करने की कोशिश करते हो। जब आप हमारे जर्नलिस्ट गहां जो खड़े हैं जब आप इनको ड़ाते हो इनको दबाते हो तो आप देश की आवाज को शांत करने की कोशिश कर रहे हो। जब आप हिंदुस्तान के करोणों युवाओं से रोजगार चीनते हो, नोट बंदी करते हो, हिंदुस्तान के उद्योग पतियों को, छोटों दुकंदारों को दबाते हो, आप देश के अवाज को दबाने की कुछ करते हो नरेंद्र मोधी जी आप कॉंग्रेस पार्टी से नहीं लड़ रहे हो गलत फैमी में मत रहो ये कॉंग्रेस पार्टी नहीं है ये देश की आवाज है और देश की आवाज के खिलाफ आप खड़े हो और मैं आपको बताना चाहता हूँ और आपके मित्र अमित्शा को बताना चाहता हूँ कि ये आवाज कॉंग्रेस की नहीं है ये आवाज भारत माता की आवाज है और आप ये बात मत भूलो अगर आप इस भारत माता की आवाज के सामने खड़ो रहोगे अगर आप इस भारत माता की आवाज को स्टूडन्स को प्रेस वालों को जुडिशरी को दबाने की कोशिश करोगे तो भारत माता आपको जबर्दस जवाब देने जवारी है और जहां तक जहां तक कपड़ों की बात है जहां तक कपड़ों की बात है नरेंद्र मोधी जी पूरा देश आपको अपने कपड़ों से पहचानता है दो करोड रुपए का सूट हिंदुस्तान की जनता ने नहीं पहना था आपने पहना था ये देश एक है आप देश को जवाब दीजिए आप देश के करोडों स्ट्वीडन्स को जवाब दीजिए आपने हिंदुस्तान की शक्ति को अर्द्व्यवस्ता को रोजगार को क्या किया क्यूं नट्स किया आप देश को बताईए कि जहां हमारी 9% ग्रोथ रेट होती थी आज 4% ग्रोथ रेट हो कर दिये आपने आप हिंदुस्तान के students को युवाओं को बताईए कि आज उनको रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है आप रोजगार नहीं दे पाई आप अर्द्व्यवस्ता को चलाने ही पाई इसलिए आप नफरत के पीछे छुप रहे हो इसलिए आप देश को बाटने की कोशिश कर रहे हो नरेंद्र मोदी जी बहार आईए और हिंदुस्तान के युवाओं को बताईए उनको रोजगार क्यों नहीं दे पा रहे हैं आप बहार आईए हिंदुस्तान के छोटे दुकानदारों को बताईए उद्योग पतियों को बताईए युवाओं को बताईए आपने हिंदुस्तान की अर्दरबस्ता के साथ क्या किया आप कुछ नहीं कह पाएंगे आप सिर्फ ये काम कर सकते हो आपको सालों से आपके संगटन ने सिखाया है और मैं यहां से कह सकता हूँ कि इस काम को करने में आप कोई बहता नहीं है हिंदुस्तान को कैसे बाटा जाए हिंदुस्तान में नफरत कैसे फैलाए जाए हिंदुस्तान को कैसे तोड़ा जाए ये आपको सालों के लिए सिखाया गया और आप इसमें नंबर वन है और आज ये पूरा देश इस बात को समझ रहा है आज ये देश इस बात को समझ रहा है आज इस देश इस देश के college students, university students सारे के सारे समझ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को सिरफ नफरत फैलानी आती है और कुछ नहीं आता है मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस देश की जनता ये भारत माता की आवाज आपको इस देश पर आक्रमन नहीं करने देगी आपको इस देश को बातने नहीं देगी ये constitution हर धर्म के व्यक्ति ने बनाया था अंबेटकरजी ने बनाया हिंदू, मुसल्मान, सिक, इसाई सबकी आवाज इस constitution में है और आप इस constitution पर आकरमन नहीं कर सकते हो पुरा हिंदूस्तान आपको रोकेगा आप सबका मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ जो मारे जनरलिस्ट मित रहे हैं यहाँ पे आपका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि आप सच्चाई जानते हो और आप नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ोगे मैं समझता हूँ कि आप चुप नहीं रहोगे और हम सब चुप नहीं रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार